नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets। तुला राशि मासिक राशिफल अक्टूबर का मंथ आपके लिए कैसा रहेगा, चलिए जानते हैं विस्तार से। वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि और लग्न दोनों पर आधारित है। देखिए, सबसे पहले तो अगर हम ग्रहों की बात करें तो 3 अक्टूबर को शनिदेव राहु के नक्षत्र शतभिषा में प्रवेश करेंगे और शनिदेव अभी वर्तमान में वक्र अवस्था में चल रहे हैं। पूरे अक्टूबर के महीने में वो वक्र अवस्था में रहेंगे और राहु के नक्षत्र में जब आएंगे 3 अक्टूबर को तो 27 दिसंबर तक यहाँ पर रहेंगे। अब देखिए, तुला राशि वालों की लाइफ में उन्नति तो होगा ही, भाग्य का साथ भी मिलेगा, क्योंकि शनिदेव की सबसे प्रिय राशि तुला राशि है, आपके लिए योग कारक है। और राहु के नक्षत्र में जैसे ही प्रवेश करेंगे तो आपके राहु जो है ना मीन राशि में, तो नौकरी में बदलाव चाहते हैं, राहु आपको बदलाव देगा। राहु के पास पद है, प्रतिष्ठा है, पोजीशन है, तो आपको राहु वो सब कुछ देगा। लेकिन इस समय आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस लेवल है उसको बढ़ाइए। और अगर आप इस समय कोई लोन वगैरह आपके ऊपर है तो सतर्क रहिएगा और इसमें नया लोन मत लेने की कोशिश कीजिएगा। तो शनिदेव के राहु के नक्षत्र में आने से अच्छी चीज़ें तो होंगी। अब 9 अक्टूबर को देवगुरु बृहस्पति भी वक्री अवस्था में चले जाएंगे। तो देवगुरु बृहस्पति जैसे ही वक्र अवस्था में चलेंगे तो अष्टम भाव से आ, उनका प्रभाव सप्तम भाव पर भी देखने को मिलेगा। तो क्या होगा ना, दसम से दसम होने के कारण करियर को यहाँ पर वो रिप्रेजेंट करते हैं, तो नौकरी करियर के मामलों में बदलाव होगा। देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर अक्टूबर के महीने में ही नहीं बल्कि 4 फरवरी 2025 तक वक्र अवस्था में रहेंगे। अगर आप अविवाहित हैं तो अगर किसी कारणवश आपकी विवाह तय नहीं हो पा रही थी, देवगुरु की कृपा से सप्तम भाव में जैसे ही वक्र अवस्था में इनका प्रभाव आएगा तो एकदम से विवाह तय होने के योग बनेंगे। 10 अक्टूबर को जो आपके लिए योग कारक ग्रह हैं, भाग्य के मालिक बुध जो है, वो राशि परिवर्तन करेंगे और आपके 12वें घर में चल रहे हैं, यहाँ से निकलकर आपके राशि में आएंगे तुला में। तो बुध के जैसे ही तुला में आएंगे तो भाग्य का साथ मिलने लगेगा, तो यानी कि 10 अक्टूबर के बाद नए कार्य की शुरुआत आप कर सकते हैं। बारहवें यानी कि नवम भाव के स्वामी है तो ईश्वर की कृपा से भी यहाँ पर चीज़ें बढ़िया हैं। उच्चाधिकारी या पिता का सपोर्ट मिलेगा, उन्नति के रास्ते खुलेंगे। और बुध का आपके प्रथम भाव में आने से आपकी बुद्धि बढ़ेगी, आपका ज्ञान बढ़ेगा, आपका दिमाग एकदम से एक्टिव हो जाएगा। व्यापारी भाइयों के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। और सप्तम भाव पार्टनरशिप का व्यापार के लिए है, तो इसमें नया शुरुआत भी बेहतर रहेगा। 13 अक्टूबर तक धन धान्य के दृष्टिकोण से समय बढ़िया है, धन आएगा। लेकिन 13 अक्टूबर के बाद जो शुक्र आपके स्वयं अपनी राशि में थे, मालव्य नामक राजयोग बनाकर 13 अक्टूबर तक है, इसके बाद वो धन स्थान में जाएंगे। धन भाव पर आर्थिक मामलों में ये भाग्य का साथ तो मिलेगा, फैमिली के साथ, अपनों के साथ अगर आ, आपका समय यहाँ पर बेहतर बीतेगा, लेकिन अगर आप फिल्म मीडिया, ग्लैमर, संगीत के क्षेत्र से जुड़े हैं तो ज़्यादा अच्छा वक्त है। शुक्र स्वयं द्वितीय भाव में, अब यहाँ पर क्या होगा ना, आपकी वाणी में मिठास रहेगा, लोग प्रभावित होंगे आपसे। शुक्र धन के भी कारक हैं तो धन के मामलों में खूब लाभ करवाएंगे। तो 17 अक्टूबर को जो सूर्य हैं वो राशि परिवर्तन करेंगे, छठे भाव से निकलकर अब तुला राशि में आएंगे। अब जो ग्रहण योग में थे वहाँ से निकलेंगे 17 अक्टूबर को, तो अगले जो एक महीने तक यानी कि नवंबर 16 नवंबर तक वो आपके ही राशि में विराजमान रहेंगे। तब यहाँ पर देखिए फिर से यहाँ सूर्य और बुध का साथ होगा तो बुधादित्य योग बनेगा। अब स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ा ज़रूर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि स्वास्थ्य में अगर पहले से कोई प्रॉब्लम थी तो अपना ख्याल रखें और थोड़ा सा धैर्य रखें। भगवान सूर्य को रोज प्रणाम करें। ओम होंग जुंग सह, एक लोटा पानी रखिए और इस मंत्र का जप कीजिए कम से कम 108 बार, बाद में उस पानी को पी लीजिएगा, स्वास्थ्य संबंधी मुश्किलें समाप्त हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पर सूर्य से तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है स्वास्थ्य का, लेकिन 20 अक्टूबर को जो आप कार्य कर रहे हैं 20 अक्टूबर के बाद से, तो आपको यहाँ पर संभल कर काम करना है। मंगल जो है ना थोड़ा सा नुकसान करा सकते हैं, तो हनुमान चालीसा का पाठ करके दिन की शुरुआत करें। नीच के हो जाएंगे तो दाम्पत्य जीवन का भी ध्यान रखिएगा। धन के स्वामी हैं तो ऐसे में धन प्राप्ति तो होगा, जो भी कार्य करते हैं उसमें धन आएगा, लेकिन आपको थोड़ा सा वाणी पर कंट्रोल रखना है। घर परिवार कुटुंब के साथ सपोर्ट से आप आगे बढ़ेंगे, याद रखिए, तो सबके सपोर्ट लेकर चले। और वैवाहिक जीवन का खासकर ध्यान रखें। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बढ़िया वक्त है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके लिए पढ़ाई लिखाई के मामलों में विशेष सफलता दिलवाएंगे। आप तरक्की की तरफ बढ़ेंगे, उन्नति और आर्थिक प्रबलता दोनों ही दिखेगी, देवगुरु की कृपा भी बरसेगी। तो ओवरऑल समय आपके लिए ठीक है, लव लाइफ भी एवरेज रहेगा। धन्यवाद।